Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव। तो ध्यान दीजिएगा, construct quadrilateral ABCD where angle A is equal to 65 degree, angle B is equal to 105 degree, angle C is equal to 75 degree, BC length is equal to 5.7 centimetre and CD length is 6.8 centimetre. तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ध्यान देना है ये कि जो लाइन सेगमेंट दिया हुआ है, means BC and CD जो side का लेंथ दिया हुआ है, इनके वर्टिसेस पर एंगल पता है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए बी पर पता है आपको 105 डिग्री, सी पर पता है 75 डिग्री, बट डी पर नहीं पता। तो पहले पहले आपको इन तीनों वर्टिसेस पर पता होना चाहिए। इसके लिए सोचना है क्या करेंगे। तो डी पर फाइंड करने के लिए आप यूज करेंगे angle sum property of a quadrilateral और फाइंड कर ले, कर लेंगे एंगल डी। आफ्टर दैट आप स्टार्ट करेंगे कंस्ट्रक्शन। तो let us find angle D. तो हम जानते हैं कि angle A plus B plus C plus D करने पर कितना मिलेगा, 365 डिग्री मिलेगा। अब यहाँ से आप एंगल डी निकाल सकते हैं क्योंकि ए बी सी पता है। सो हम सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, तो हमने एंगल डी फाइंड कर लिया है 120 डिग्री। तो यहाँ पर हम इसको नोट कर लेंगे। सबसे पहले आप इसका कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करेंगे कहाँ से, बी सी लेंथ से, या सी डी से भी आप कर सकते हैं स्टार्ट। तो हम यहाँ पे करेंगे बी सी लेंथ को ड्रा करके 5.7 सेंटीमीटर। तो हमने यहाँ पर बीसी लाइन सेगमेंट ड्रा कर लिया है 5.7 सेंटीमीटर। अब इस बी पॉइंट पर हम एंगल बनाएंगे 105 डिग्री का। तो आप देख सकते हैं कि बीसी जो लाइन सेगमेंट है वो प्रोटेक्टर के हिसाब से राइट साइड में है। देयरफॉर हम ऊपर वाले स्केल का यूज करेंगे एंगल ड्रा करते हुए। तो यहाँ पर एंगल ड्रा करना है आपको 105 डिग्री। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर 105 डिग्री कहाँ है, 110 और 100 के बीच में पॉइंट आपको यहाँ दिख रहा होगा। यहाँ पर एक पॉइंट मार्क कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने 100 एंड 110 के बीचों बीच हमने एक पॉइंट मार्क कर लिया है। सो, तो हम बी पॉइंट और ये जो पॉइंट हमने मार्क किया था उसके डायरेक्शन में हम एक रे ड्रा कर लेंगे जिसका नाम होगा बी एक्स। ओके, तो हमने B X line segment draw, B X जो रे है वो हमने ड्रा कर लिया है। फाइनली अब हम सी पॉइंट पर 75 डिग्री का एंगल बनाएंगे। ध्यान दीजिएगा सी पॉइंट जो सेंटर है आपका, इसके लेफ्ट साइड में ये लाइन सेगमेंट है सी बी, इसलिए हम क्या करेंगे नीचे वाले स्केल का यूज करेंगे और देखेंगे 75 डिग्री कहाँ है। तो देखिए 50, 60, 70, 75, 70 और 80 के बीच में है। यहाँ पर एक पॉइंट मार्क कर लेंगे यहाँ पर। ओके, तो आप देख सकते हैं 70 और 80 के बीच में हमने 75 पर मार्क कर लिया है। अब हम सी पॉइंट और ये जो पॉइंट हमने मार्क किया है यहाँ से ज्वाइन करते हुए हम एक रे ड्रा करेंगे जिसका नाम होगा सी वाई। ओके, तो हमने सी वाई रे ड्रा कर लिया है। अब सी को सेंटर मान करके, सी को सेंटर मान करके 6.8 सेंटीमीटर का रेडियस लेकर के एक आर्क खींचेंगे जो पॉइंट डी पर इंटरसेक्ट करेगा सी वाई को।
ओके, हमने आर्क खींचा तो यहाँ पर इंटरसेक्शन पॉइंट मिला है आपको और ये आपका डी पॉइंट है। ठीक है, अब ये डी पॉइंट पर आपको एंगल बनाना है 120 डिग्री का। ओके, तो यहाँ पर हमने डी पॉइंट पर सेंटर को रख लिया है। अब देखिए डीसी, डीसी जो लाइन सेगमेंट है ये आपका इस प्रोटेक्टर के हिसाब से लेफ्ट साइड में है, राइट। तो लेफ्ट साइड में है तो आप ये नीचे, ये जो नीचे वाला स्केल है, छोटा वाला स्केल, इसका यूज़ करेंगे और आपको ड्रा करना है 120 डिग्री एंगल। तो यहाँ पर देखेंगे 120 कहाँ है, तो 120 आपका यहाँ दिख रहा है, बिल्कुल 120। तो यहाँ पर एक पॉइंट मार्क कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने 120 पर एक पॉइंट मार्क कर लिया है। अब डी जो पॉइंट है आपका और ये जो पॉइंट हमने मार्क किया था इसके डायरेक्शन में हम एक रे ड्रा करेंगे डी जेड, जो बी एक्स को काट करके एक पॉइंट देगा, जो पॉइंट होगा ए। ओके, तो हमने डी जेड रे को ड्रा कर लिया है और हमने ये एंगल भी बना लिया है एक्चुअली 120 डिग्री का। तो ये जो डी जेड है वो बी एक्स लाइन, अ, रे को कट कर रहा है इस पॉइंट पर। तो ये पॉइंट जो आपका है वो पॉइंट है आपका A. So this is your required quadrilateral. यदि आपको कंस्ट्रक्शन अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को और अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं। Thank you so much for watching, bye.